नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह के इस वीडियो में ऐसी सूचनाएँ होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में ऐसी कौन कौन सी सूचना है। सबसे पहली सूचना है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की। आज के समाचार पत्रों में लिखा हुआ है कि यूपीपीएससी जारी करेगा संशोधित परीक्षा कैलेंडर। ये देखिए यहाँ पर लिखा तीन के बाद आएगा संशोधित परीक्षा कैलेंडर। असल में उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने चार परीक्षाओं को स्थगित किया है, जैसे कि कंप्यूटर असिस्टेंट परीक्षा, खंड शिक्षा अधिकारी परीक्षा, पीसीएस मेंस की परीक्षा और आरओ एआरओ 2016। ये चार परीक्षा निरस्त हो गई हैं और इन निरस्त यानी कि स्थगित हो गई हैं और इन परीक्षाओं की वजह से पूरा परीक्षा कैलेंडर गड़बड़ हो गया है। और इस वजह से यहाँ पर लिखा हुआ है कि तीन मई के बाद अगर लॉकडाउन खुलता है तो लोक सेवा आयोग तय करेगा कि अब ये परीक्षाएं कब हों और इसके लिए एक संशोधित परीक्षा कैलेंडर जारी किया जाएगा। देखिए यहाँ पर लिखा है कि इसी तरीके से कुछ और भी परिणाम इत्यादि हैं, जैसे कि एपीओ 2016 का परिणाम अभी तक घोषित नहीं है, इसलिए 16 मई से इसकी मुख्य परीक्षा भी नहीं हो सकेगी। परीक्षा की नई तिथि तय करने से पूर्व आयोग को यह देखना होगा कि इस तिथि पर सेंटर के लिए स्कूल कालेज मिलेंगे या नहीं मिलेंगे और लोक सेवा आयोग की तरफ से जारी परीक्षा कैलेंडर को भी ध्यान में रखना होगा। संघ लोक सेवा आयोग की बात हो रही है। तो फिलहाल आयोग तो आज से खुल जाएगा और उसकी सूचना बहुत सारे समाचार पत्रों पर भी छपी हुई है, लेकिन परीक्षा कब होंगी इसके बारे में अभी बताना जल्दबाजी होगी। लोक सेवा आयोग रुके रिजल्ट पर काम करेगा। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में 26 दिन के बाद सोमवार से काम शुरू होगा, लेकिन अभी कर्मचारियों की संख्या अपेक्षा से कम होगी। लॉकडाउन के कारण आयोग परीक्षाओं का आयोजन अभी नहीं कराएगा। कार्यालय खुलने पर आयोग का पूरा जोर लंबित रिजल्ट को जारी कराने पर है। लिखित परीक्षाओं के साथ सीधी भर्ती के रुके रिजल्ट तैयार करके उसे जारी कराया जाएगा। अधिकारियों व कर्मचारियों को जरूरी दिशा निर्देश दिया गया है। 25 मार्च से लोक सेवा आयोग बंद है। इससे खंड शिक्षा अधिकारी प्री 2019, कंप्यूटर सहायक पीसीएस मुख्य परीक्षा 2019 और यही जो चार परीक्षा जिनकी मैंने चर्चा की थी उसके बारे में इसमें लिखा हुआ है। अगली सूचना है आरआरबी एनटीपीसी की रेलवे की भर्ती की। लिखा रेलवे के नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरी के तहत 4000 से अधिक अलग अलग पदों के लिए परीक्षा कराने की तैयारी फिर से शुरू होगी। परीक्षा कराने के लिए रेलवे भर्ती बोर्ड एजेंसी नियुक्ति की प्रक्रिया फिर से शुरू होगी। एजेंसी नियुक्ति की प्रक्रिया बीते फरवरी से शुरू हो गई थी। अप्रैल के अंत तक एजेंसी की घोषणा होनी थी। मई के अंत तक परीक्षा कराने की तैयारी थी, लेकिन लॉकडाउन के चलते एजेंसी नियुक्ति की प्रक्रिया रोकनी पड़ी। सूबेदारगंज स्थित आरआरबी कार्यालय खुलने के बाद एनटीपीसी परीक्षा के लिए एजेंसी नियुक्ति का काम करेगा। तो अभी फिर से नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू होगी और वो जो पुरानी प्रक्रिया चल रही थी वो पूरी प्रक्रिया रुक गई थी। रेलवे भर्ती बोर्ड ने पिछले साल मार्च में इस परीक्षा के लिए फॉर्म भरवाए थे। देश भर में पच्चीस हजार से गैर तकनीकी पदों के लिए एक करोड़ पच्चीस लाख से अधिक अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है। तो चाहे केंद्र सरकार की भर्तियां हों चाहे राज्य सरकार की भर्तियां हों, परीक्षा में टाइम लगेगा और उसके पहले इन भर्ती बोर्डों की जो चयन प्रक्रिया है वो पहले से ही संदेहास्पद रही है। एक साल से ज़्यादा का समय हो गया, लगभग डेढ़ साल हो रहे हैं और रेलवे भर्ती बोर्ड ने अभी तक एजेंसी भी तय नहीं किया था। अगर रेलवे भर्ती बोर्ड चाहता तो ये परीक्षा पहले ही संपन्न हो जाती। फिलहाल लॉकडाउन चालू है और एजेंसी भी अभी नहीं है, तो अभी इस परीक्षा में समय लगेगा। पहले लॉकडाउन खुलेगा, अभी लॉकडाउन खुलने की कोई सीमा भी नहीं हो सकता कि लॉकडाउन अभी फिर से बढ़ जाए और उसके बाद में फिर एजेंसी तय की जाएगी और एजेंसी के बाद में फिर आपकी जो परीक्षा है वो तय होगी कि कब से आपकी परीक्षा होगी। अगली सूचना है कि बहुत सारे राज्य हैं जो आज से लॉकडाउन में ढील देंगे, कुछ छूट देंगे। यहाँ पर लिखा हुआ है कि गुरुग्राम, नोएडा, गाजियाबाद में कोई रियायत नहीं, अन्य राज्यों में नए नियमों से सरकारी दफ्तर खुलेंगे। दिल्ली छोड़कर देश भर में आज से लॉकडाउन में थोड़ी छूट। लिखा दिल्ली एनसीआर को छोड़कर के देश भर में सोमवार से लॉकडाउन में थोड़ी छूट दी जाएगी। हालाँकि ये छूट सशर्त होगी, ढील उन्हीं स्थानों पर मिलेगी जहाँ पर कोरोना के मामले नहीं आए हैं और जिन क्षेत्रों में छूट देना है ये लिखा हुआ है यहाँ पर कि आज से ये बदलेगा। किसानों को खेती से जुड़े काम करने की छूट रहेगी, कृषि उपकरण की दुकानें खुली रहेंगी, बिजली मरम्मत के कार्यों से जुड़े लोगों के अलावा प्लम्बर और कारपेंटर को काम के लिए छूट मिलेगी। स्वास्थ्य संबंधी पैकेजिंग सामग्री और कच्चे माल की विनिर्माण इकाइयाँ चालू रहेंगी। आईटी और इससे जुड़ी सेवाओं के दफ्तर भी शुरू हो जाएँगे। पचास फीसदी स्टाफ ही काम करेगा। ट्रक रिपेयर के लिए हाईवे पर दुकानें और ढाबे खुले रहेंगे। और नीचे लिखा, सरकार ने ग्रामीण इलाकों को कोऑपरेटिव क्रेडिट सोसाइटी, गैर बैंकिंग वित्तीय संस्थान, पानी की सप्लाई, बिजली और संचार से जुड़ी परियोजनाओं और गतिविधियों को भी छूट रहेगी। शहर के बाहर सड़क, सिंचाई, बिल्डिंग, अक्षय ऊर्जा सभी तरह के इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट में निर्माण काम भी सोमवार से शुरू हो जाएगा। तो इस तरीके के कार्य शुरू हो जाएँगे, लेकिन ये कुछ खास क्षेत्रों में ही ढील दी जाएगी। और यहाँ पर लिखा है कि कहाँ कहाँ पर क्या क्या होगा। उत्तर प्रदेश में लिखा हुआ है, बिहार में लिखा हुआ है, झारखंड भी ढील दे रहा है, हरियाणा भी ढील दे रहा है और उत्तराखंड भी ढील दे रहा है। उत्तराखंड में भी कोरोना के जो मामले हैं वो कम हैं। सबसे ज़्यादा यहाँ समस्या दिल्ली की है। लिखा केजरीवाल बोले हॉट स्पॉट बढ़े। दिल्ली के मुख्यमंत्री केजरीवाल ने रविवार को कहा दिल्ली में हॉट स्पॉट की संख्या बढ़कर के 80 हो गई है, ऐसे में हम लॉकडाउन खोलने की गलती नहीं कर सकते। उन्होंने कहा कि अगर लॉकडाउन नहीं होता तो दिल्ली में मरीजों की संख्या और अधिक होती। उन्होंने कहा कि जरूरी सेवाएँ पहले की तरह ही जारी रहेंगी। एक हफ्ते बाद हालात पर दोबारा समीक्षा के बाद राहत देने का फैसला किया जाएगा। वहीं पर उत्तर प्रदेश में भी लखनऊ सहित लिखा हुआ सत्ताईस जिलों में कोई छूट नहीं। इसके बारे में मैंने कल एक वीडियो बनाया था और बताया था कि लखनऊ में मामले बढ़ गए हैं, इसलिए लखनऊ का कोई भी आयोग और कोई भी कार्यालय नहीं खुलेगा। यहाँ पर लिखा है कि लॉकडाउन 2.0 में खेती, ग्रामीण अर्थव्यवस्था और उद्योगों को पटरी पर लाने के लिए केंद्र सरकार ने रविवार आधी रात से कुछ शर्तों के साथ छूट दे दी।
और जो ज़िले कोरोना मुक्त हो चुके हैं, उन जिलों में ही उन जिलों में ही केवल छूट दी जाएगी। इसके बाद में कर्मचारियों ने भी आग्रह किया है कि लॉकडाउन खुलने के बाद ही यूपी बोर्ड की कापियों का मूल्यांकन हो। लॉकडाउन खुलने के बाद यूपी बोर्ड की कापियों के मूल्यांकन करवाने को लेकर के राजकीय शिक्षक संघ ने उप मुख्यमंत्री डॉक्टर दिनेश शर्मा को पत्र लिखा। संघ के प्रांतीय अध्यक्ष पारसनाथ पांडे ने कहा कि उप मुख्यमंत्री ने 25 अप्रैल से बोर्ड कापियों के मूल्यांकन की संभावना जताई है। कोरोना का संक्रमण तेज़ी से फैल रहा है। मूल्यांकन केंद्र पर 400 से 1000 तक शिक्षक उपस्थित होते हैं। ऐसे में शिक्षकों को दिक्कतें हो सकती हैं। सोशल डिस्टेंसिंग के मद्देनजर हरियाणा सरकार ने बोर्ड परीक्षा मूल्यांकन शिक्षकों से उनके घर पर ही करवाने का फैसला लिया है। पहले भी ये व्यवस्था लागू हो चुकी है। तो अभी हाल ही में जो उत्तर प्रदेश के डिप्टी सीएम है, उन्होंने कहा था कि मूल्यांकन जल्द शुरू होगा और हो सकता है पच्चीस अप्रैल से शुरू हो जाए। तो इसी का कर्मचारियों ने विरोध किया है और कहा कि इस पर अभी रोक लगाई जाए। आज के समाचार पत्रों में एक और सूचना है कि यू उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कल एक प्रेस नोट जारी किया है, जिसमें उन्होंने कहा कि यूपी लौटे पाँच लाख श्रमिकों को गाँव में ही रोज़गार दिया जाएगा। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कोरोना संक्रमण के चलते दूसरे राज्यों से लौटे गरीब श्रमिकों को स्थानीय स्तर पर ही रोज़गार मुहैया कराने को कहा है। इसके लिए एक जिला एक उत्पाद योजना का सहारा लेकर बैंकों से कर्ज दिलाया जाएगा ताकि वह स्वरोजगार कर सकें। इसके लिए एक समिति बन गई है। मुख्यमंत्री ने रविवार को टीम ग्यारह के दूसरे राज्यों से लौटे एवं भविष्य में लौटने वाले मजदूरों को वहीं पर रोज़गार दिलाने की मुहिम शुरू करने की योजना पर चर्चा किया है। असल में पिछले 45 दिनों में उत्तर प्रदेश में पाँच लाख से अधिक श्रमिक लौटे हैं। अगली सूचना है बीटेक एमटेक के प्लेसमेंट पर कोरोना का असर। कोरोना वायरस का असर चौतरफा दिखाई देने लगा। वैश्विक मंदी की खबरों के बीच में बीटेक एवं एमटेक कर रहे युवाओं के करियर पर भी कोरोना की मार पड़ रही है। देश के नामी गिरामी तकनीकी संस्थाओं में शुमार एमएनएनआईटी में पहले जैसा कैंपस छोड़ने से पहले यहाँ के छात्रों को प्लेसमेंट मिल जाता था, वहाँ आज तीस फ़ीसदी छात्र अपने भविष्य को लेकर के चिंतित हैं। एमएनएनआईटी के शैक्षिक सत्र 2019-20 में सातवें सेमेस्टर के बीटेक छात्रों के प्लेसमेंट की रफ्तार कम है। संस्थान में अब तक देश विदेश की 80 से अधिक कंपनियाँ प्लेसमेंट के लिए आ चुकी हैं। इनमें से अब सिर्फ़ 70 फ़ीसदी छात्रों को नौकरी मिली है, यानी कि बीटेक सातवें सेमेस्टर की परीक्षा दे चुके 778 छात्र छात्राओं ने प्लेसमेंट के लिए रजिस्ट्रेशन कराया है। इसमें अब तक 540 विद्यार्थियों को नौकरी मिली है। तो एमएनएनआईटी नहीं, जितने भी जितने भी तकनीकी संस्थान है, सभी तकनीकी संस्थानों का यही हाल होगा। नोबल नोवेल कोरोना वायरस का जो कहर है वो लगातार जारी है। किसी भी देश से अच्छी खबरें नहीं आ रही हैं और भारत में भी धीरे धीरे ही सही, लेकिन इसका विस्तार बढ़ रहा है। उत्तर प्रदेश में 1100 से ज़्यादा कोरोना संक्रमित लोगों की संख्या हो चुकी है। भारत में भी लगभग सत्रह हज़ार कोरोना संक्रमित। यहाँ पर लिखा हुआ है कि अमेरिका में स्कूल कालेज साल भर के लिए बंद। अमेरिका में कोरोना वायरस के बढ़ते प्रकोप को देखते हुए वहाँ की सरकार ने ज़्यादातर राज्यों में सभी स्कूलों को एक साल के लिए बंद करने का आदेश दिया है। अमेरिका के 31 राज्यों में इस शैक्षणिक सत्र के लिए स्कूल पूरी तरीके से बंद रहेंगे। प्रशासन का मानना है कि इस फैसले से कोरोना संक्रमण में लगाम लगेगी।
तो अमेरिका में लगभग 2000 व्यक्ति प्रतिदिन मर रहे हैं। और देखिए यहाँ पर विश्वविद्यालयों के बारे में भी लिखा कि 2021 तक यूनिवर्सिटीज बंद रहने की संभावना। स्कूल के साथ साथ अब कई विश्वविद्यालयों को भी अपनी कक्षाएँ 2021 तक बंद करने की घोषणा कर दी है। बता दें कि बोस्टन यूनिवर्सिटी ने पहले ही अपनी सारी इन पर्सन यानी कि व्यक्तिगत कक्षाएँ बंद कर दी हैं। उन्होंने कहा कि 2020 तो कुल मिलाकर के जितने भी विश्वविद्यालय हैं, जितने भी विद्यालय अमेरिका में सभी बंद कर दिए गए हैं और इसका कहर जारी जारी है। तो भारत में भी ऐसा लगता नहीं है कि बहुत जल्दी विद्यालय खुलेंगे या विश्वविद्यालय खुलेंगे या कोई भी प्रतियोगी परीक्षा होगी। हालाँकि यहाँ पर लिखा है, ऑनलाइन पढ़ाएँगे California, Idaho, Maine, South Dakota और टेनेसी। इन राज्यों ने कहा कि छात्रों को दूरस्थ मॉडल से पढ़ाएँगे, लेकिन जब तक कोरोना में लगाम लगेगी नहीं तब तक विद्यार्थियों का मन पढ़ने में लगेगा नहीं। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गया आज का वीडियो। और वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें। जिन मित्रों ने चैनल को सब्सक्राइब न किया सब्सक्राइब कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।